जैसे ही बरसात का मौसम शुरू होता है, ये अरबी के पत्ते जो है मार्केट में आसानी से मिल जाते हैं। अरबी की आपने ढेर सारी रेसिपी बनाई होगी, लेकिन आज मैं पानी में डालकर अरबी की एक बहुत ही अनोखी रेसिपी बनाऊँगी, जिसे खाने के बाद सब लोग आपकी तारीफ़ करेंगे और ये रेसिपी जो है झटपट से बनकर तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पर मैंने कुछ फ्रेश जो है अरबी के पत्ते ले लिए हैं। अब इनकी डंठल को जो है हम कैंची की मदद से कुछ इस तरीके से कट कर देंगे। और आपको शायद पता नहीं होगा, लेकिन ये जो अरबी के डंठल है इनसे भी बहुत ही अच्छी रेसिपी बनती है। अगर आपको ज़रा सी भी ये रेसिपी पसंद आई हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और साथ ही साथ लाइक और फॉलो और शेयर ज़रूर कर देना। तो यहाँ पर हमने डंठल को अच्छे से काटने के बाद में थोड़ा सा गुनगुना पानी ले लिया है। इस गुनगुने पानी में हम इस अरबी के पत्तों को कुछ इस तरीके से डाल देंगे। बहुत ही केयरफुली डालेंगे ताकि हम इसको अच्छे से वॉश कर सकें। अब एक स्पैचुला लेंगे और स्पैचुला की मदद से हम इसको जो है अच्छे से वॉश करेंगे और इसके बाद में इसको थोड़ा सा पलट भी देंगे ताकि इसमें जितनी भी मिट्टी वगैरह है वो अच्छे से वॉश हो जाए। आप चाहे तो एक एक पत्ता करके भी इसको अच्छे से वॉश कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे कि बहुत ही आसानी से ये जो पत्ते हैं वो वॉश हो गए हैं। इसको और क्लीन करने के लिए एक मिनट के लिए हम इन, इस पानी में इसको रख देंगे। तब तक आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए कि आप ये मेरा प्यारा सा वीडियो देश के कौन से कोने से देख रहे हैं ताकि मैं आपका thanks कर सकूँ। पिछला thanks जाता है तरुण जी को जाता है दिल्ली से और सरोज जी को जाता है जोधपुर से। तो आप भी हमें प्यारे प्यारे से कमेंट कर दीजिए ताकि आपका नाम हम अपने अगले वीडियो में ले सकें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने इन पत्तों को बाहर निकाल दिया है और दूसरी तरफ एक बाउल लिया है जिसमें मैंने लगभग चार चम्मच के करीब बेसन का इस्तेमाल किया है। इसी के साथ में अब हम थोड़े से इसमें मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि यहाँ पर मैंने थोड़ी सी लाल मिर्च डाली है, साथ ही साथ स्वादानुसार मैंने यहाँ पर थोड़ा नमक ऐड किया है और इसी के साथ में मैंने यहाँ पर थोड़ा सा गरम मसाला ऐड किया है और चुटकी भर यहाँ पर मैंने काली मिर्च ऐड करी है। कलर के लिए थोड़ी सी हल्दी का इस्तेमाल किया है और यहाँ पर अमचूर पाउडर जो है आप ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। अमचूर पाउडर डालने से कहते हैं कि जो अरबी के पत्तों में हल्की हल्की सी जो खाने में खराश आती है, जो हल्का हल्का चुभन देती है, वो बिल्कुल भी नहीं होगा और खाने में जो है इसका स्वाद भी बढ़ेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब आप चाहे तो चम्मच की मदद से या फिर हाथों की मदद से इस मिश्रण को जो है अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और इसको हमें आटे की तरह गूंथना नहीं है, बस थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसको ना तो हमें ज़्यादा गाढ़ा करना है ना ही ज़्यादा पतला करना है, बस नॉर्मल ही हमें रखना है, थोड़ा सा लिक्विड फॉर्म में ही रखना है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसका जो है हल्का सा डो बनना शुरू हो गया था। तो मुझे यहाँ पर इतना गाढ़ा तो नहीं चाहिए, थोड़ा सा पानी और ऐड करना पड़ेगा ताकि जब हम इसका इस्तेमाल करें तो इसको बहुत ही अच्छे से हम इस्तेमाल में ले पाएँ। तो यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड कर कर मैंने इसको अच्छे से कुछ इस तरीके से सेट कर लिया है। तो यहाँ पर अब हम ले लेते हैं एक प्लेट। आप चाहे तो थाली या फिर कुछ इस तरीके की फ्लैट वाली चीज़ ले लीजिए ताकि हम इसका अच्छे से इस्तेमाल कर सकें। तो यहाँ पर इस प्लेट को भी मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था और पत्तों को तो हमने पहले ही अच्छे से वॉश कर लिया था। इसको मैंने अच्छे से फैला दिया है और इस पर मैं ऐड करूँगी ये बेसन। जो बेसन का मिश्रण तैयार किया है वही मैं इस पर ऐड कर रही हूँ और इस तरीके से फैला देना है। ये देखिए पूरा अच्छे से फैलाने के बाद में अब हम इस पर एक चीज़ और करेंगे। जी हाँ, कुछ इस तरीके से बहुत ही ये आसानी से फैल गया है। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि ना तो इसको ज़्यादा पतला करना है ना ही इस मिश्रण को गाढ़ा करना है। अब हमें दूसरे पत्ते की भी ज़रूरत पड़ेगी। आपके पास में अगर ज़्यादा पत्ते हैं तो दो तीन पत्तों का भी आप इस तरीके से लेयर बनाकर तैयार कर सकते हैं। मेरे पास फ़िलहाल चार ही पत्ते थे तो मैं इसकी सिर्फ दो ही पत्तों से लेयर बनाऊंगी। वो कैसे बनाऊंगी वो तो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी, लेकिन आपको भी कुछ इस तरीके से इस पे दूसरे वाले पत्ते पर भी जो है अच्छे से लेप लेप लगा देना है। पूरे पे अच्छे से कवर कर लेना है ताकि ये जो बेसन है वो बहुत ही अच्छे से कोट हो जाए और जब ये अच्छे से कोट होगा तो खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगेंगे। इसी के साथ में इन पत्तों को जो है हल्का हल्का फोल्ड कर देना है और इसके बाद में कुछ इस तरीके से भी फोल्ड कर देना है। देखिए जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ आपको भी कुछ इसी तरीके से फोल्ड करना है। ऐसा करने से ये बहुत ही अच्छी शेप ले लेंगे और ये जो बेसन की कोट हमने करी है वो कहीं से भी निकलेगी भी नहीं। ये देखिए कितना प्यारा लग रहा है और बहुत ही आसानी से कोट हो गया है। ज़्यादा जैसे कि मैंने आपको बताया अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हो तो इस पत्ते की जो लेयर है आपको चार पांच आप लेयर कर सकते हो और उसमें क्या होगा कि ये थोड़ा सा मोटा बनेगा और बेसन की कोटिंग भी बहुत ही अच्छे से इस पर लग जाएगी। तो जैसे मैंने आपको बताया ही था कि मेरे पास में सिर्फ दो ही पत्तों की थी तो मैंने यहाँ पर दो दो पत्ते करके ही लेयर बनाई है और इसको भी अच्छे से लेप लगाकर एक बहुत ही प्यारी सी शेप दे देंगे। लेकिन आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, इस तरीके से डायरेक्ट आपको इसे फोल्ड नहीं करना है। ऐसा करने से क्या होगा कि ये जो कोटिंग है वो पूरे तरीके से निकल जाएगी। इसके लिए हमें इसे कुछ इस तरीके से फोल्ड ही करना होगा। ऐसा करने से ये जो बेसन की कोटिंग है वो एकदम परफेक्ट रहेगी और ये बेसन जो है कहीं से भी निकलेगा नहीं। तो इस तरीके से एक एक करके आप जैसे जैसे लेयर बढ़ाते जाओगे वैसे वैसे ये बहुत ही अच्छे से फोल्ड हो जाएगा और बहुत ही अच्छी शेप ले लेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने दोनों अरबी के पत्तों को रख दिया है। अब दूसरी तरफ हम एक कढ़ाई चढ़ाएंगे। कढ़ाई में थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इस तरीके से जाली वाली जो छलनी है उसका इस्तेमाल करेंगे।
और इसी के साथ में अब हम ऐड करेंगे ये अरबी के पत्ते। अरबी के पत्तों को जो हमने कोट किया था बेसन के साथ में, वो हम इसको डाल देंगे और इस तरीके से उल्टा कर ही हम इसको डालेंगे। और अब एक लगा देंगे प्लेट और इसको लगभग 10 से 12 मिनट तक के लिए हम पकाएंगे। और इसके बाद में आप देखोगे कि ये बहुत ही अच्छे से स्टीम ले चुके हैं और बहुत ही अच्छे से ये जो है पक भी चुके हैं। अब हम इसको बहुत ही केयरफुली जो है निकाल लेंगे और निकाल कर एक बर्तन में रख देंगे। ये देखिए यहाँ पर मैंने इसको एक बर्तन में रख दिया है और इसको अब हम थोड़ी देर के लिए जो है ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो इसी के साथ में अब हम इस Recipe को बनाने के लिए एक और प्रक्रिया करेंगे, जहाँ एक मिक्सी जार लेंगे। उस मिक्सी जार में हम ऐड करेंगे थोड़ा सा धनिया। धनिए के साथ साथ हम यहाँ पर थोड़ी सी यानी कि दो हमने हरी मिर्ची ली है, कुछ तीन चार कलियाँ गार्लिक की ली है और इसी के साथ में थोड़ा सा यहाँ पर मैंने अदरक भी लिया है और यहाँ पर दो कटे हुए टमाटर का भी इस्तेमाल किया है। अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा आधा कटा हुआ हमने यहाँ पर नींबू का भी इस्तेमाल किया है। नींबू के आप बीज जो है वो निकाल लीजिए और कुछ इस तरीके से इसमें अच्छे से निचोड़ दीजिए। ये जो नींबू का रस है इस Recipe में बहुत ही अच्छा लगेगा, तो आप मेरे कहने पर यहाँ पर नींबू ज़रूर डालिए। बाकी मुझे पता नहीं कि टमाटर और नींबू का क्या हम एक साथ इस्तेमाल कर सकते हैं, ये भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने इसको जो है एक बर्तन में निकाल लिया है। आप चाहे तो इसको ऐसे भी खा सकते हैं, ये ऐसे भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। अब चल लेते हैं अरबी के पत्तों की तरफ, जहाँ पे ये पूरी तरीके से नॉर्मल हो गया है। और ये देखिए कितनी आसानी से ये जो अरबी के पत्ते हैं वो बेसन के साथ में आसानी से कटना शुरू हो गए हैं। और इसे काटने में मुझे बिल्कुल भी तकलीफ़ नहीं हो रही है, बल्कि बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा है, क्योंकि बहुत ही सॉफ्टली कट रहे हैं और इतने अच्छे से पककर तैयार हो गए हैं कि मैं आपको क्या बताऊँ। एक एक करके मैंने यहाँ पर सारे जो है अरबी के पत्तों को काट लिया है। वैसे आप लोग अपने घर पर अरबी की कैसी Recipe बनाते हैं, अरबी के पत्तों की कौन सी Recipe बनाते हैं, किस तरीके से बनाते हैं, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो यहाँ पर मैंने तो कुछ इस तरीके से पानी में अच्छे से डालकर इस Recipe को तैयार किया है। और इसी के साथ में आप देख सकते हैं कि ये कुछ फूल की तरह बनकर तैयार हो गया है। अगर आप इस पर ज़्यादा लेयर डालते तो ये और भी ज़्यादा लेयर वाला जो अरबी का पत्ता है वो बनकर तैयार होता। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले ली है फिर से, और उस कढ़ाई में जो है मैं थोड़ा सा ऑयल डालूँगी। लगभग चार पाँच चम्मच के करीब ही मैंने यहाँ पर ऑयल डाला है, ज़्यादा ऑयल नहीं डाला है। जैसे ही ऑयल गर्म हुआ ये पत्ते जो है मैंने इसमें डालना शुरू कर दिया है। एक एक करके मैंने सारे जो अरबी के पत्ते हैं उनको डाल दिया है और इनको जो है हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है।
और ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है, बस थोड़ा ही हमें इसे पकाना है जब तक कि इसका जो कलर है वो चेंज ना हो जाए। लेकिन आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि इसमें ये जो पत्ते हैं वो डालते ही आप ना चलाए करछी को। अगर डालते ही चलाओगे तो ये जो अरबी और बेसन जो है वो आपस में तेल के साथ में चिपक जाएंगे और ऐसा करने से ये जो Recipe है वो ख़राब भी हो जाएगी या हो सकता है कि ये जो ये देखिए पत्ते जो है इधर उधर भी हो जाएंगे। मैंने जल्दबाजी में एक Arbi ke pate को ज़्यादा ही उसको चला दिया था तो उसकी वजह से हल्का सा उसका जो पत्ता है वो निकल गया, लेकिन आप ये गलती बिल्कुल भी ना करें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इनका जो कलर है वो पूरे तरीके से चेंज हो गया है। बस इसी तरीके के ये पत्ते हमें चाहिए थे और वो ये पक के तैयार हो गए हैं। तो यहाँ पर अब हम एक स्पैचुला या इसी करछी की मदद से इसका जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकाल लेंगे और इसको अब एक प्लेट में डाल देंगे। और ये जो Arbi ke pate हैं ये काफ़ी ज़्यादा कुरकुरे और क्रिस्पी बने हैं। आप चाहें तो इसको ऐसे भी खा सकते हैं, जो हमने चटनी तैयार करी थी स्पेशल वाली उसके साथ में भी खा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मुझे इस इस Recipe में चार चांद लगाने के लिए एक और चीज़ करनी पड़ेगी, जहाँ पर मैंने फिर से दो चम्मच के करीब ऑयल लिया है और इसी के साथ में मैंने यहाँ पर एक चम्मच के करीब ये जो तिल होते हैं सफ़ेद वाले उन्हीं का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास में सफ़ेद तिल नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। और इसमें अब आप थोड़ा सा डाल दीजिए जीरा। जीरा डालने के साथ साथ अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी चीज़ें, जैसे कि यहाँ पर मैंने एक बारीक कटा हुआ प्याज पहले ही रख लिया था, वो बारीक प्याज मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है और इस प्याज को जो है हम अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसको भूनने में, झटपट से ये भुनकर तैयार हो जाएगा। बस स्पैचुला की मदद से हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसी के साथ में एक दो चीज़ें और ऐड करेंगे। तो यहाँ पर जो चटनी हमने टमाटर की तैयार करी थी उसका इस्तेमाल अब करने का समय आ गया है। यहाँ पर प्याज भी अच्छे से भुन गए हैं। अब वो जो चटनी हमने जिसमें टमाटर, हमने हरा धनिया, हरी मिर्ची सब डाली थी, वो कुछ इस तरीके से इसमें डाल देंगे। यकीन मानिए ये जो तड़का हम बना रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा अनोखा है, हटकर है। एक बार अगर इस Recipe में आप इस तरीके से तड़का लगाओगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर हमने इन सारी चीज़ों को जो है अच्छे से भून लिया है। अब बारी आती है मसाले की। तो यहाँ पर आपके पास में जो जो मसाले हो वो आप डाल दीजिए। यहाँ पर मैंने थोड़ी सी लाल मिर्च डाली है और साथ ही साथ यहाँ पर नमक डाला है, थोड़ी सी हल्दी डाली है, थोड़ा सा गरम मसाला डाला है और इसी के साथ में थोड़ी सी हल्दी डालकर अब इन सारी चीज़ों को जो है स्पैचुला की मदद से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए जैसे ही ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो आप देखोगे कि किस तरीके से ये मसाले जो है वो हल्के से ड्राई होना शुरू होंगे। जैसे ही ये ड्राई हो तो आप इसमें थोड़ा सा जो है पानी भी ऐड कर दीजिए।
पानी की क्वांटिटी हमें थोड़ी ज़्यादा ही रखनी है क्योंकि हम इसको जो है ग्रेवी वाला पतला वाला बना रहे हैं, लिक्विड वाला बना रहे हैं, तो ग्रेवी की हमें ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर अब इन सारी चीज़ों को जो है मैंने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अच्छे से मिक्स करने के बाद में यहाँ पर मैंने थोड़ा सा जो है लाल देगी मिर्च भी ऐड कर दी थी, जो मैं आपको वीडियो में नहीं दिखा पाई थी कलर के लिए। इससे क्या होगा कि कलर जो है इसका काफ़ी ज़्यादा प्यारा आएगा। तो लाल देगी मिर्च डालने के बाद में मैंने इसको ढक्कन देकर अच्छे से पका लिया था और इसके बाद में हम ये ऐड करेंगे अरबी के पत्ते। इन पत्तों को अब आप इसमें ऐड कर कर एक स्पैचुला की मदद से अच्छे से चला लीजिए। और ये देखिए कितने अच्छे से ये जो Arbi ke pate हैं या अरबी के Pakode बोलो, वो इस ग्रेवी में बहुत ही ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। और मेरे कहने पर दोस्तों एक बार इस Recipe को अपने घर पर ज़रूर बनाइएगा। जितना मैं आपको वीडियो में बता रही हूँ आप उससे कम समय में अपने घर पर बना लोगे, क्योंकि मैं तो वीडियो बना रही हूँ तो आपको एक एक स्टेप कर कर बता रही हूँ। ऊपर से आप थोड़ा सा हरा धनिया जो है स्प्रिंकल कर दीजिए। और साथ ही साथ मैंने यहाँ पर बनाए हैं प्लेन राइस, और इस प्लेन राइस में ये जो Recipe है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है, चटपटी लगती है, करारी लगती है और खाने में जो है इसका स्वाद जो है बहुत ही अच्छा लगा है। तो यहाँ पर मैंने अपनी प्लेट और अपने हस्बैंड की प्लेट जो है तैयार कर ली है। मैं जा रही हूँ खाने के लिए और आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको आज की ये Recipe कैसी लगी और साथ ही साथ ये भी बताना कि आप ये मेरा प्यारा सा वीडियो देश के कौन से कोने से देख रहे हैं, ताकि मैं आपका thanks कर सकूं। तो बाय बाय फ्रेंड्स।